दोस्तों नमस्कार, आप देख रहे हैं Cricket news. दोस्तों IPL 2021 के ऑक्शन को लेकर बीसीसीआई लगातार अपडेट देती जा रही है और अभी जो दोस्तों लेटेस्ट अपडेट्स निकल कर आ रही है उसके हिसाब से IPL 2021 का ऑक्शन हमें जनवरी या फिर फरवरी के महीने में होता हुआ दिखाई देने वाला है। और ऐसे में दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं टीम rcb के बारे में। तो दोस्तों टीम rcb की तरफ से यह तीन बहुत ही बड़ी गुड न्यूज निकलकर सामने आ रही है, जिसमें क्या दोस्तों कप्तान virat kohli और rohit sharma को लेकर एक बहुत ही चौंकाने वाली खबर निकलकर सामने आ रही है। और साथ ही micheal clarke ने MS dhoni और virat kohli की कप्तानी के ऊपर एक बहुत ही बड़ा बयान दे दिया है। और इसी के साथ दोस्तों virat kohli ने hardik pandya को लेकर एक बहुत ही बड़ी स्टेटमेंट दे दी है। और इन सभी खबरों के बारे में हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं। तो दोस्तों वीडियो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट और इंटरेस्टिंग होने वाली है rcb और क्रिकेट के फैंस के लिए। तो दोस्तों अगर आप भी हैं rcb के एक बड़े फैन और वेट कर रहे हैं IPL 2021 का, तो कर दीजिए हमारी वीडियो को एक लाइक और ipl जुड़ी और छोटी बड़ी खबर सबसे पहले पाने के लिए वीडियो के नीचे से Cricket news को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा देना। बात करूं दोस्तों पहली बड़ी खबर की, तो दोस्तों ये निकल कर आ रही है micheal clarke की तरफ से। तो दोस्तों यहाँ micheal clarke ने virat kohli और MS dhoni की कप्तानी को लेकर एक बहुत ही बड़ी स्टेटमेंट दे दी है। दोस्तों का कहना है कि जब तक MS dhoni की इंडियन टीम में प्रेजेंस थी तब तक इंडियन टीम रन चेज करते हुए कभी भी पैनिक नहीं करती थी, लेकिन जब से MS dhoni गए हैं तब से इंडियन टीम में मैच को संभालने के लिए, मैच को फिनिश करने के लिए कोई भी प्लेयर नहीं बचा है। तो ऐसे में पहली गेंद से ही टारगेट करना चाह रहे हैं, पहली गेंद से ही तेज खेलना चाह रहे हैं, लेकिन वो जैसे ही ऐसा करते हैं, पहली गेंद से तेज खेलते हैं तो उनके विकेट गिर जाते हैं और फिर बाद में बहुत ही ज़्यादा रन रेट बढ़ जाता है विकेट बचाने के चक्कर में, और इसीलिए MS dhoni की एब्सेंस में या भारतीय टीम काफी ज्यादा कमजोर नजर आ रही है। तो दोस्तों आप micheal clarke के स्टेटमेंट से सहमत है कि नहीं, नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा। बात करूं दोस्तों दूसरी बड़ी खबर की, तो दोस्तों ये निकल कर आ रही है कप्तान virat kohli की तरफ से। दोस्तों यहाँ पर virat kohli ने hardik pandya से बॉलिंग करवाने के रीजन को बताया है, क्योंकि दोस्तों बहुत से लोग ये चाहते हैं कि hardik pandya से बॉलिंग ना करवाई जाए, क्योंकि पूरे ipl उन्होंने बॉलिंग नहीं की और फिर अगर hardik pandya टीम इंडिया से बाहर हो जाते हैं तो यहाँ काफी बड़ा झटका लग जाएगा। लेकिन दोस्तों इस पर virat kohli ने कहा कि हार्दिक काफी अच्छा फील कर रहे थे और बाकी बॉलर्स की काफी ज्यादा पिटाई हो रही थी और इसीलिए उन्होंने हार्दिक से पूछा कि वो एक दो ओवर्स बॉलिंग कर सकते हैं कि नहीं, और इसीलिए हार्दिक ने यहाँ पर बॉलिंग की थी। और आगे के मुकाबलों में भी हमें देखने को मिल सकता है कि hardik pandya बॉलिंग करते हुए हमें दिखाई दे सकते हैं। तो दोस्तों आपको virat kohli का डिसीजन सही लगा कि नहीं, नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा। बात करूं दोस्तों तीसरी और आखिरी सबसे बड़ी खबर की, तो दोस्तों ये निकल कर आ रही है rohit sharma और virat kohli की तरफ। दरअसल दोस्तों कप्तान virat kohli ने rohit sharma और MS dhoni को लेकर एक बहुत ही बड़ी स्टेटमेंट दे दी है।
दोस्तों का कहना है कि ऑस्ट्रेलियाई दौरे पर टीम इंडिया ने rohit sharma और ms dhoni का एक्सपीरियंस काफ़ी ज़्यादा मिस किया है और अगर ये दोनों प्लेयर्स होते तो यहाँ रिजल्ट कुछ और हो सकता था और टीम इंडिया शायद इस सीरीज में भी कमबैक कर सकती थी। तो यहाँ दोस्तों फाइनली virat kohli ने बताया है कि rohit sharma को टीम इंडिया मिस कर रही है और इसके साथ ही virat kohli ने बताया है कि अब बीसीसीआई rohit sharma की इंजरी और उनके कमबैक को ट्रैक कर रही है कि यहाँ किस तारीख को rohit sharma कमबैक करेंगे, क्योंकि टेस्ट सीरीज के लिए rohit sharma काफ़ी इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं और इसीलिए टीम इंडिया को उनकी काफ़ी ज़्यादा जरूरत है। और इसलिए virat kohli ने बताया है कि rohit sharma का ग्यारह दिसंबर को फ्लाइट पकड़ना अब लगभग लगभग कंफर्म हो गया है, क्योंकि वो अब नब्बे परसेंट फिट हो चुके हैं। तो यहाँ अब कंफर्म हो चुका है कि rohit sharma ग्यारह दिसंबर को अपनी फ्लाइट पकड़ेंगे और अपने बचे हुए टेस्ट मैचेस खेलेंगे। तो दोस्तों आप नीचे कमेंट करके बताइए कि अगर rohit sharma और ms dhoni इस सीरीज में होते तो टीम इंडिया सीरीज जीत पाती कि नहीं, नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा। तो दोस्तों ये थी आज की ओवरऑल वीडियो। इस वीडियो में मैंने आपको आज की तीन बड़ी खबरों के बारे में बता दिया है। तो दोस्तों अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी तो दोस्तों इस वीडियो को एक लाइक जरूर कर दीजिएगा और साथ ही हमारे चैनल Cricket news को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा दीजिएगा। तो दोस्तों मिलते हैं आपसे अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, thanks for.